जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। देखिए यहाँ पर जब से रेलवे एनटीपीसी का रिजल्ट आया है, बहुत सारे सवाल यहाँ पर स्टूडेंट्स के मन में खड़े हो गए हैं कि देखिए पहला सवाल यहाँ पर कि एनटीपीसी जो रिजल्ट है, क्या ये रिजल्ट रिवाइज्ड होना चाहिए या ये रिजल्ट जो है ये रिवाइज्ड होगा या फिर नहीं होगा। दूसरी बात यहाँ पर रिजल्ट रिवाइज्ड अगर होता है इन केस तो क्या कट ऑफ यहाँ पर कम जाएगी? क्या यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी में भी कट ऑफ जो है वो पोस्ट वाइज जाएगी? क्या यहाँ पर एनटीपीसी सीबीटी टू की जो कट ऑफ है वो भी यहाँ पर पोस्ट वाइज जाएगी? इन सभी सवालों के जवाब एक एक करके हम देखेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं, देखिए रेलवे की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है, railway clarification on NTPC CBT one result. यानी कि रेलवे ने जो है यहाँ पर सीबीटी वन का जो रिजल्ट यहाँ जारी किया है उस पर यहाँ पर अपना क्लैरिफिकेशन दिया है। और क्या क्लैरिफिकेशन दिया है तो देखिए गाइज, इसमें रेलवे ने ये मेंशन किया है कि उन्होंने जो पैरा नंबर थर्टीन था उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर बताया गया था कि वो यहाँ पर टोटल वैकेंसी का 20 टाइम्स जो है यहाँ पर सी बी टी टू के लिए यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। देखिए मैं आपको बताता हूँ, 20 टाइम्स रेलवे ने सेलेक्ट किए हैं, लेकिन ये 20 टाइम्स रेलवे ने रोल नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ सेलेक्ट कर लिए हैं। यानी कि एक कैंडिडेट अगर यहाँ पर पांचों पोस्ट के लिए सेलेक्ट हो रहा है, एक कैंडिडेट यहाँ पर पांचों पोस्ट के लिए अगर सेलेक्ट हो रहा है तो यहाँ पर रेलवे ने उसे अलग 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 काउंट किया है। अब यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि यहाँ पर कट ऑफ इतनी ज़्यादा हाई कैसे चली गई। अब आपको बताते हैं कि मान लीजिए टॉपर स्टूडेंट है, अगर वो टॉपर स्टूडेंट यानी कि मान लीजिए उसके मार्क्स यहाँ पर 85 हैं और अगर उस कैंडिडेट ने यहाँ पर पांचों पोस्ट के लिए लेवल टू के लिए भी और थ्री के लिए भी, फोर के लिए भी, फाइव के लिए और सिक्स के लिए, पांचों के लिए यहाँ पर क्वालिफाई किया है, तो उसका नाम यहाँ पर पांचों पोस्ट के लिए है और पांचों पोस्ट के लिए है तो उस कैंडिडेट ने क्या किया, इस तरह के कैंडिडेट्स ने, इस तरह के कैंडिडेट्स की वजह से ही जो कट ऑफ है वो यहाँ पर बहुत ज़्यादा हाई चली गई है। और कट ऑफ इतनी ज़्यादा हाई चली गई कि यहाँ पर जो स्टूडेंट है वो पूरी तरह से कंफ्यूज हो गए हैं कि यहाँ पर कट ऑफ जो है इतनी हाई कैसे चली गई है। तो कट ऑफ हाई जाने का रीज़न पहला तो ये बताया है। और यहाँ पर देखिए रेलवे ने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि यहाँ पर हमने किसी भी तरह की यहाँ पर कोई गलती नहीं की है। और यहाँ पर रेलवे ने देखिए एक और चीज़ यहाँ बताई है कि हम जो है यहाँ पर टेन टाइम्स हमारा रूल है लेने का, लेकिन हमने यहाँ पर जो मेरिटोरियस स्टूडेंट है उनके साथ किसी भी तरह का यहाँ पर धोखा नहीं हो, इसलिए हमने यहाँ पर ट्वेंटी टाइम्स यहाँ पर जो है रिक्रूटमेंट लेने का फैसला किया था यहाँ पर सीबीटी टू के लिए। और यहाँ पर रेलवे की बात बिल्कुल सही भी है, उन्होंने यहाँ पर ट्वेंटी टाइम्स बुलाया है, लेकिन यहाँ ट्वेंटी टाइम्स कैंडिडेट्स को नहीं बुलाया है। यहाँ पर उन्होंने इस को जो 20 टाइम्स काउंट किया है वो रोल नंबर वाइज काउंट कर लिया है। यहाँ पर देखिए 20 गुना कैंडिडेट के अकॉर्डिंग लेना था, ना कि रोल नंबर के अकॉर्डिंग लेना था, जो कि यहाँ पर रेलवे से एक बहुत बड़ी यहाँ पर भूल हो गई है या फिर रेलवे ने ये किस तरह से इसको किया है। ये यहाँ पर रेलवे ने अपने आप को यहाँ पर क्लैरिफाई कर दिया है और रेलवे ने कहा है कि यहाँ पर हमारी कोई भी यहाँ गलती नहीं है और आपका जो सी बी टी टू है यहाँ पर फोर्टीन फरवरी से स्टार्ट होगा। अब दूसरा सवाल यहाँ पर कि क्या एनटीपीसी का जो रिजल्ट है वो रिवाइज्ड होगा? तो यहाँ पर देखिए अभी तक इसका कोई भी फैसला नहीं हुआ है। हाँ, अगर यहाँ पर अभी यहाँ देखिए सभी टीचर्स की मीटिंग चलेगी, अगर उस मीटिंग में यहाँ पर कोई प्रोटेस्ट की बात होती है, कोई यहाँ पर आपका यहाँ डिजिटली प्रोटेस्ट यहाँ पर अगर होता है, उसके बाद अगर यहाँ रेलवे मान जाता है तो यहाँ पर कुछ चांसेस बनते हैं कि आपका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर रिवाइज्ड हो जाए, जैसा कि पहले भी एक दो बार हुआ है। अब यहाँ पर दूसरा सवाल कि रिजल्ट रिवाइज्ड होने पर क्या कट ऑफ कम हो जाएगी? तो यहाँ देखिए इसका जवाब जो है सीधा सा है कि अगर यहाँ जो रिजल्ट रिवाइज होता है, अगर उसके बाद जो ये चीज़ जो की गई है रेलवे के द्वारा कि एक ही कैंडिडेट को यहाँ पर पाँच पोस्ट के लिए यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया गया है और अलग-अलग पोस्ट में भी उसका जो नाम यहाँ पर दिखाई दे रहा है, अगर यहाँ पर अलग-अलग लेवल की जो पोस्ट है अगर उसमें एक ही कैंडिडेट का नाम बार-बार ना देकर अगर यहाँ एक नया कैंडिडेट लिया जाए तो यहाँ पर जो कट ऑफ है वो यहाँ पर कट ऑफ थोड़ी सी आपको कम देखने को मिल सकती है जब आपका रिजल्ट यहाँ पर रिवाइज होगा। तो यहाँ पर देखिए अभी तक रिजल्ट रिवाइज की कोई सूचना नहीं है, रेलवे की तरफ से क्लैरिफाई कर दिया है कि रिजल्ट रिवाइज नहीं होगा, ये सारी चीज़ें हम इमेजिन कर रहे हैं। तीसरी बात यहाँ पर देखिए आपका कि क्या यहाँ पर एनटीपीसी सीबीटी टू की जो कट ऑफ है वो भी यहाँ पर पोस्ट वाइज जाएगी? तो ये बिल्कुल यहाँ पर आपकी जो एनटीपीसी सीबीटी टू है, ध्यान दीजिएगा सीबीटी टू जो स्टूडेंट सीबीटी टू देने वाले हैं वो कैंडिडेट इस बात को ध्यान से सुने कि आपका जो सीबीटी टू होने वाला है वो लेवल वाइज यहाँ पर एग्जाम होने वाला है। ये बात रेलवे ने पहले ही यहाँ पर मेंशन कर रखी है अपने नोटिफिकेशन में। तो यहाँ पर आपका level two three four, two three four five और सिक्स, इनके लिए आपका एग्जाम जो है वो अलग-अलग लिया जाएगा और आपकी जो यहाँ पर रिजल्ट बनेगा आपका सीबीटी टू का वो भी यहाँ पर लेवल के अकॉर्डिंग ही बनेगा, यानी कि पोस्ट वाइज आपका जो रिजल्ट है वो बनेगा। वो पहले भी ऐसे ही बनता था और इस बार भी ऐसे ही बनेगा। अब यहाँ पर देखिए रेलवे ग्रुप डी वाले स्टूडेंट के लिए भी ये रिजल्ट बहुत ज़्यादा मायने रखता है और इस रिजल्ट को देखकर वो भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा डाउट में आ गए कि क्या रेलवे ग्रुप डी में भी जो कट ऑफ है वो पोस्ट वाइज जाएगी। तो रेलवे ग्रुप डी वाले जो स्टूडेंट हैं, रेलवे ग्रुप डी वाले जो स्टूडेंट हैं वो बिल्कुल निश्चिंत रहे यहाँ पर, क्योंकि देखिए रेलवे ग्रुप डी के अंदर जो यहाँ पर रिजल्ट होगा वो पोस्ट वाइज नहीं जाएगा, क्योंकि उसके बाद आपका पीईटी होना है, ठीक है, यहाँ पर फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होना है। तो रेलवे ग्रुप डी का जो आपका सीबीटी होगा वो यहाँ पर उसका जो रिजल्ट आएगा वो यहाँ पर आपका पोस्ट वाइज नहीं आएगा, उसमें नॉर्मल कट ऑफ बनेगी। लेकिन इस रिजल्ट को देखते हुए ये ध्यान रखिएगा कि नॉर्मलाइजेशन बहुत ही ज़बरदस्त तरह का रोल यहाँ पर निभाएगा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अच्छे खासे मार्क्स अपने लेकर आने हैं। यहाँ पर मैं आपसे फिर से कह रहा हूँ, मार्क्स आपको अच्छे लेकर आने हैं।
और नॉर्मलाइजेशन यहाँ पर बहुत बड़ा फैक्टर यहाँ पर रहेगा सीबीटी टू के अंदर भी और यहाँ पर आपका रेलवे ग्रुप डी के अंदर भी। जैसे ही कोई नई सूचना आती है, कोई नया यहाँ पर नोटिस आता है रेलवे की तरफ से, उसको आपके सामने सबसे पहले लेकर आएंगे। तो इसीलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।